तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूं मेरा मौनिंग क्लीनिंग वाला रूटीन जो मैं हमेशा करती हूं पर आज कुछ जादा ही करना है क्योंकि मैं सेटिंग चेंज कर रही हूं हॉल की तो जब हम वापस लोटे थे ना घर से तो यहां पे काफी गर्मी हो गई थी उ पहले तो मैंने इसको सेंटर पर लगा दिया और साइड में हम रखते थे हमारे बैड वगेरा टेबल पर पर हवा वगेरा अच्छी नहीं आ रही थी और बहुत जादा होच पोच लग रहा था तो मैंने सुचा इसको साइड करके अलग कर देते हैं तो मैंने टेबल को तो दूसे रूम में ही शिफ्ट कर दिया है और कूलर को साइड में लगाया तो यहां मैंने बच्चों से भी सामान वगेरा रखवाया क्योंकि हम आज बहुत सारा काम है तो मैंने बोला यह दोनों भी साथ में लग जाएंगे तो काम फटा-फट हो जाएगा क्योंकि में को खा यहां का बैट क्लीन करने के बाद मैंने कुछ कपड़े दोई थे तो इसको मैं लगा रही हूं गड़ी सामने से पूरे कपड़ उठाके मैंने सैट कर दिये और उसके बाद मैं पहुंच जाती हूं बच्चों वाले रूम में जहां इनके काफी टॉइस वगेर पड़े थे तो मैंने इन लोगों से समिट वाए और उसके बाद मैंने सारे कपड़े वगेर जमा के और हम मैं नगाने वाले हूं सब जगे पर ज़ाड़ू और क्लीन करूंगी घर को तो सारे कमरों में जाड़ू वग्यरा लगाने के बाद ये हो जाता है हमारा घर बिल्कुल क्लीन और मैं पहुंच जाती हूँ किचिन में क्योंकि किचिन मुझे दिन में खाना भी बनाना था तो आज हमने ब्रेकफास्ट में कुछ भी नहीं बनाया था तो हमने सुचा चलो सीधे खाना ही बना लेते हैं तो क्लीनिंग मैंने जल्दी ही कर ली इसली लिए और मैं बना रही हूँ भिंडी की सबजी और रोटी तो सबसे पहले मैंने रोटी सेखी क्योंकि बहुत जादा गर्मी हो रही है आजकल और उसके बाद मैंने दाल चावल का मैंने भिंडी रात को काटके रख ली थी इसले मैंने भिंडी पहले फ्राइए करी और एक साइट पर रोटी सेख के रख लिये हैं और दाल भी चड़ा दी पर बच्चों जोने बोला कि हमें कड़ी खाना है तो सारी चीज़ें साइट करके मैंने एक साइट पर कड़ी भी चड़ा दी है हमारी कड़ी फ्राइ होने के बाद कुकर ठंडा हो गया था तो मैं एक साइट पर कर रही हूं दाल को फ्राइ तो लगबग सारा खाना तो बन के कंप्लीट हो गया है बस चावल रह गया था तो मैंने एक साइट पर चावल चड़ाया और इनको बोला आने के लिए पर इनको थोड़ा सा टाइम लग रहा था तो बर्तन पड़े थे तो मैं कर रही हूँ अभी हाँ पर अपने बर्तन को क्लीन बर्तन क्लीन करने के बाद मैंने किचिन को भी क्लीन कर लिया मैंने सोचा लगे हाथ सारा काम हो जाएगा उसके बाद फिर मैंने बच्चों के लिए आम रखाता तो ये आमरस बनाया और हम पहुँच जाते हैं अपना खाना खाने के लिए और मैंने लगा ये लंच थाली तो ये रही हमारी आज की लंच थाली वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें शेयर करना भूले थैंक यू फॉर वाचिंग बाबाई